हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हैं आप लोग? I hope सभी अच्छे होंगे। स्वागत है आपका steno master में। दोस्तों आज हम RSMSSB के जो सभी चीज़ें हैं कि RSMSSB है क्या, ठीक है, और इसी के बारे में पूरा आपको जानकारी देने आए हैं कि इसमें सैलरी कितनी मिलती है, इसमें क्या होता है, क्या नहीं होता, सारी जानकारी दोस्तों आपको इसके बारे। अगर आप ये जान गए तो आपको पता चलेगा कि इसमें पेमेंट कितनी मिलती है, है ना, इसमें क्या क्या होता है, क्या नहीं होता है, सारी चीज़ें दोस्तों आपको मिलेंगी। दोस्तों ये जो RSMSSB है, अधीनस्थ बोर्ड इसको बोलते हैं, इसकी सैलरी और प्रमोशन के बारे में बताएंगे। वीडियो अगर देख ली तो समझ लीजिए RSMSSB के बारे में आप सारी जानकारी पा जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों आप ध्यान रखेंगे कि ये ग्रेड, जो ग्रेड है वो जिसका ग्रेड पे होता है पहला, वो छत्तीस सौ रुपये होता है। कितना होता है? छत्तीस सौ रुपये होता है, ठीक है। ये ध्यान रखना आप लोग, इसका ग्रेड पे जो होता है वो आपका छत्तीस सौ रुपये होता है, लेकिन पे बैंड जो होता है इसका वो तिरानवे सौ होता है, ठीक है। यानी कुल मिला के आपको चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये टोटल मिलता है पहले, ठीक है। लेकिन उसमें ये लेवल दस की नौकरी है, लेवल दस, लेवल दस कैसे रखा जाए तो सेवन पे जो नहीं है, सेवन पे, उसके अनुसार में लेवल दस, ये जो पहला प्रमोशन होता है आपको थर्ड ग्रेड पे रखा जाता है, थर्ड ग्रेड पे, और थर्ड ग्रेड में आपका लेवल दस होता है। सेकेंड ग्रेड में आपका जो है लेवल ग्यारह होता है, और फर्स्ट ग्रेड जो होती है वो आपकी लेवल बारह होती है। अच्छे समझ रहे हैं आप? जब नौकरी पाएंगे तो आपको थर्ड ग्रेड पे रखा जाएगा। थर्ड ग्रेड में स्टार्टिंग में सैलरी आपकी जो होगी वो करीब जो आपको हैंड पे मिलेगी, मतलब हाथ में मिलेगी, वो आपको करीब करीब मिलेगी इक्कीस हज़ार तीन सौ तीस रुपये, इक्कीस हज़ार तीन सौ तीस रुपये आपको मिलेगी, क्योंकि उसमें कुछ एनपीएस जो है वो कटता है, करीब कितने परसेंट, करीब दस परसेंट कटता है, यानी तेईस हज़ार सात सौ रुपये मिलने होती है। तेईस, आज जो आपकी नौकरी होती है वो तेईस हज़ार सात सौ पे लगी होती है, ठीक है। लेकिन आपको जो नौकरी मिलती है उसमें दस परसेंट एन पी एस कट जाता है। जब एन पी एस दस परसेंट कट जाएगा, इसका मतलब तेईस हज़ार सात सौ में अगर ये कट गया तो तेईस सौ सत्तर रुपये कट गए। जब तेईस सौ सत्तर रुपये कट गए तो बचे मेरे पास इक्कीस हज़ार तीन सौ तीस रुपये, ठीक है। तो इतनी आपको हैंड में पहले मिलेगी, ठीक है। दो साल बाद, दो साल बाद डी ए टी ए जो है ये आपका नहीं बनता है, ठीक है, ये नहीं मिलता। इसके बाद आपको सब मिलने लगता है, प्रोबेशन पीरियड के बाद आपको सब मिलने लगता है, ठीक है। जब ये सब चीज़ें मिल जाती है। अच्छा, एनपीएस क्या होता है? इसका मतलब होता है non pension, no sorry, national pension scheme. National pension scheme में जो पेंशन वेंशन का नहीं है वो सब सिस्टम है उसका। प्रोबेशन पीरियड के बाद जो है आपको बेसिक सैलरी जो है वो करीब, देखिए जैसे ही आपको दो साल बाद, दो साल बाद आपको छत्तीस ग्रेड मिला तो तैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये मिलेंगे। पहला पे ग्रेड जो आपको मिलेगा दो साल बाद, पहले आपको मिलेगा इक्कीस हज़ार तीन सौ तीस रुपये सैलरी, आपको बता रहा हूँ पर मंथ हाथ में मिलेगी।
तेईस हज़ार तीन सौ तीस रुपये। इसके बाद आपको जब दो साल बाद हो जाएंगे तो आपको मिलेंगे तैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। और तीन तीन परसेंट हर साल बढ़ेगा, तीन परसेंट हर साल बढ़ेगा। अब तीन परसेंट आप इसका निकालते जाइए और हर साल बढ़ाते जाइए, समझ रहे हैं, ए ग्रेड की नौकरी। दूसरा ये थर्ड है, ठीक है। दूसरा जो आपका है वो आपका आता है, इसके बाद आपका प्रमोशन हो जाएगा। जब आपका प्रमोशन हो जाएगा तो आप चले जाएंगे सेकंड ग्रेड पे, ठीक है। ये आपका चला जाएगा लेवल ग्यारह पे, ये है आपका बारह सौ ग्रेड पे, वो है छत्तीस सौ ग्रेड पे, ये है बयालीस सौ ग्रेड पे। कितने ग्रेड पे? बयालीस सौ ग्रेड पे, और लेवल ग्यारह पे चले जाएंगे। इसके बाद आपका फिर प्रमोशन होगा तो आप चले जाएंगे फर्स्ट ग्रेड पे, उसका है उनचास सौ रुपये, वो है लेवल बारह। कॉन्सेप्ट क्लियर? तो दोस्तों ये चीज़ आप ध्यान रखिए कि Rsmssb का जो आप स्टार्टिंग है वो थर्ड मतलब थर्ड लेवल से स्टार्ट होता है, थर्ड ग्रेड से स्टार्ट होता है। और थर्ड ग्रेड का मतलब वो ग्रुप सी मतलब समझ लेना, ग्रुप डी मत समझ लेना, ये थर्ड ग्रेड ये मतलब समझ लेना। थर्ड ग्रेड आपकी सैलरी जो है वो तैंतीस हज़ार आठ सौ मिलती है, लेकिन दो साल बाद, दो साल आपका वही समझ लीजिए एक प्रकार से ट्रेनिंग पीरियड नहीं, जैसे आपने देखा होगा आर्मी में या कहीं पर ट्रेनिंग पीरियड है वहाँ पर उतना रख लेते हैं, मतलब स्टार्टिंग में कम मिलती है, फिर इसके बाद अगर मोटी मोटी भाषा में समझना चाहें तो स्टार्टिंग में दो साल कम मिलती है, है ना, दस हज़ार आपको कम मिलेगी, इसके बाद भी आपको पूरी पूरी सैलरी मिलेगी। तो पहले महीने आपको जो मिलेगी वो दो साल वो इक्कीस हज़ार तीन सौ तीस मिलेगी, फिर इसके बाद आपको तैंतीस हज़ार आठ सौ मिलने लगी, ठीक है, छत्तीस सौ ग्रेड पे। और D A T A D A है H R A D A D A सब मिलने लगेगा आपको, ठीक है। तो दोस्तों ये आपकी सैलरी थी Rsmssb की, ठीक है। और ये सब आपका पाँच साल बाद प्रमोशन होने लगता है, प्रमोशन होते होते दस साल बाद पाँच साल बाद जो प्रमोशन होते हैं अपना, तो प्रमोशन के बाद आपको पहले छत्तीस सौ ग्रेड पे आप जाएंगे, फिर इसके बाद बयालीस सौ ग्रेड पे, फिर उनचास सौ ग्रेड पे आपकी सैलरी बहुत अच्छी होगी, ठीक है दोस्तों। तो एक क्लास की नौकरी है, ठीक है। आप लोग तन मन से इसकी इसकी तैयारी करिए। सौ वर्ड पर मिनट dictation बोलते हैं, सौ वर्ड पर मिनट की dictation तैयार करिए। जो आपकी स्किल है वही बढ़िया होनी चाहिए। इसकी एक्यूरेसी आप लोग जरूर ध्यान रखिए। देखिए आप एक सौ बीस की स्पीड रखेंगे उसका कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन अगर सौ वर्ड पर मिनट रखेंगे और एक्यूरेसी आप सत्तानवे, अट्ठानवे रखेंगे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। आप एक सौ पचास रख रहे हो और एक्यूरेसी आपकी तीस आ रही है, चालीस आ रही है, है ना, तो सिलेक्शन नहीं होगा। तो स्पीड पे फोकस मत रखिए, आप जितनी मांगी है, है ना, जितनी मांगी है उतने पे ही रखिए, सौ एक सौ दस तक रखिए मैक्सिमम बस। लेकिन एक्यूरेसी सत्तानवे, अट्ठानवे तक जानी चाहिए, निन्यानवे तक जानी चाहिए, आपका ये लेवल होना चाहिए। नौकरी आपके हाथ में मिलेगी, ठीक है। इस चीज़ को आप लोग बहुत अच्छे से कंसंट्रेशन दिमाग लगा के और इस तरीके फोकस पे तैयारी करिए। dictation आपको कैसे करनी है नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे कि आपको स्पीड कैसे बढ़ानी है, एक्यूरेसी कैसे करनी है, ठीक है दोस्तों। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए, ठीक है दोस्तों, कि Rsmssb क्या है, सैलरी कितनी मिलनी है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।